बाकी सब ठीक, बस चल रहा है। अरे भाई क्या चल रहा है आपको नहीं पता? testbook supercoaching पर चल रहा है एंड ऑफ सीजन सेल, जहां पर आपको मिल रहा है सभी सुपर कोचिंग पर अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप SSC, banking, teaching, UGC NET, CSIR NET, EPFO, railway, defence, AG, GATE, state PSC और यूपीएससी जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी इस ऑफर का लाभ उठाइए, क्योंकि ये ऑफर सिर्फ 27 से 30 जून तक वैलिड है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। A very good morning to all of you. Testbook पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए दोस्तों, हम लोग हमारे आज के सुपर इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं। आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। <clears throat> दोस्तों, एंड सीजन सेल चल रही है और ये सेल का जो मौका होता है ना, ये बहुत ही खास मौका होता है, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को प्राइस में जो डिस्काउंट मिलता है ना, वो बहुत ही औसम सा मिलता है। testbook की एक खास बात है कि आपको बहुत ही कम प्राइस में बहुत गजब के बैच दिया करता है। जैसे कि अगर आप लोग एसएससी सीजीएल या ऑल एसएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये बैच केवल आप लोगों को जो है ना 454, मतलब उल्टा सीधा एक सामान समझो, ठीक है ना, 50% एक्स्ट्रा वैलिडिटी के साथ में, यानी कि लगभग आपको 6 महीने का तो बैच था ही, प्लस में 3 महीने एक्स्ट्रा वैलिडिटी के साथ में ये बैच मिलने वाला है। एसएससी एमटीएस का प्रिपरेशन, अब भाई एसएससी एमटीएस का प्रिपरेशन जो बैच 2000 का था, जस्ट 269 में 90% ऑफ मिल रहा है आप लोगों को। देखिएगा ये प्राइस जो है ना बहुत ही कम प्राइस है आपका, 3 मंथ का सब्सक्रिप्शन है। एसएससी सीएचएसएल का 269 में है। अगेन delhi Police Constable की प्रिपरेशन अगर आप लोग कर रहे हो तो भाई आपके लिए बहुत ही कम, बहुत ही कम जो है ना ये आप लोगों का मिलेगा। यहाँ पे 359 रुपीज का सक्सेस गारंटीड है, 6 मंथ सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है ये। आईबी सिक्योरिटी असिस्टेंट का बैच भी 269 में है। ये बैचेज आपके मतलब सारे के सारे ही 500 रुपए से कम के हैं आपके, और इनको आप लोग लेना चाहते हैं तो इस वाले डिस्काउंट ऑफर को अवेल करने के लिए आप मेरा कूपन कोड यूज कीजिएगा SUNIL Sunil B, ठीक है। इससे आपको ये 90% का डिस्काउंट मिल जाएगा। कब मिलेगा? तब ये कूपन यूज करोगे। सेकंड, कहाँ से मिलेगा? आप लोगों को करना क्या होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है, क्लिक करिएगा। अगर मोबाइल यूज करते हो तो उसके अंदर आप एप्लीकेशन डाउनलोड करिएगा और इस वीडियो को स्क्रॉल करके उस पर लिंक पे क्लिक करके आप लोग अप्लाई कूपन पे जाके सुनील बी लगा देना।
नाइन्टी परसेंटेज का डिस्काउंट आपको मिलेगा। देर किस बात की है, मौका हाथ से चला ना जाए, देख लेना, क्योंकि बहुत कम लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है और ऐसा ऑफर तो मुझे नहीं लगता कहीं और दिया जाएगा आपको इतने कम प्राइस में आपको बैच। ठीक है, चलिए स्वागत करता हूं आप सभी का testbook supercoaching प्लेटफॉर्म पे। मैं, मेरा नाम है सुनील बिश्नोई और आप सभी को इस प्यारी सी सुबह की राधे राधे, वेरी गुड मॉर्निंग। आइए कनेक्ट होते हैं हम लोग। सर यूपीएससी का भी सेम क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करते हैं क्या testbook वाले? हाँ जी, ऑफ कोर्स सेम ही करते हैं, अच्छा ही करते हैं, बेस्ट ही करते हैं। यहाँ तो अच्छे तरीके से पढ़ाने वाले सारी फैकल्टीज रख रखी है। गुड मॉर्निंग डियर, सभी को गुड मॉर्निंग। चलिए सर जी, आज का जो हमारा सेशन है ना वो है Hardware & Software पे, ठीक है ना। और उसके कुछ मैंने जो है ना उस टॉपिक के ही क्वेश्चन आपके आगे सजा रखे हैं। ये एक बात है आपके हार्डवेयर के जो कुछ टॉपिक मैंने मतलब एमसीक्यू आज क्यों लिए हैं, उसका कारण है कि मैंने आपको पूरा जो आपका कीबोर्ड था वो आपको मैंने समझाया था एक दिन, याद आ रहा है आप लोगों को? कीबोर्ड के अंदर कौन कौन सी कीज होती है, कौन सी की का क्या काम होता है, ये हमने पढ़ा था, याद आया आपको? लाइक जैसे एस्केप की का काम क्या होता है, to exit from any program, ऐसे हमने एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक पढ़ा। कैप्स लॉक का क्या काम होता है, टैब का काम क्या है, एल्ट का काम क्या है, कंट्रोल का, शिफ्ट का, स्पेस का, ये सारे कीज हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अच्छा, इन्हीं के आधार पे कुछ क्वेश्चन हम लोग लगाने की कोशिश करते हैं और के साथ साथ हमारा कुछ और क्वेश्चन भी आते हैं, कुछ नए टाइप के क्वेश्चन भी होते हैं, उनको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा डिटेल से, ताकि आपको थोड़ा और अंदाजा हो, ताकि थोड़े आप और ज़्यादा श्योर भी हो जाएं कि हाँ ऐसे ऐसे सवाल एग्जाम में पूछे जा सकते हैं डियर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं डियर आपका यहाँ पे, ठीक है ना। सर आपने कंप्यूटर क्लास बैच में जो पढ़ाया था वही सी एच एस एल एग्जाम में आया था। शुक्रिया उदित जी, बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और हमारा पहला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर विजिबल है वो क्या है देखिएगा, और इसका साथ के साथ पैरेलल आंसर देने की कोशिश करिएगा आप लोग। Identify the true false from the following statement. In statement में से आपको ट्रू फॉल्स स्टेटमेंट बताना है। तो ये ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट जो बताना तो है, पर हमें ये बताइएगा कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट, मतलब हमें ना ये ए बी सी तीन स्टेटमेंट पढ़नी है और इन तीनों को पढ़ के हमें देखना है कि कौन सी तो सही है और कौन सी तो गलत है। देखिएगा आप लोग, मैं आपको पढ़ाता हूँ। ऑप्टिकल माउस कहा है इन्होंने, it sense light to detect motion. Trackball कहा है this is a text scanning device. और ईपी रोम कहा है इन्होंने, it is a content can be erased only once, its content can be erased only once. अच्छा, ये सब चीज आप लोग जो है ना ऑलरेडी पढ़ चुके हो क्योंकि ये हार्डवेयर का ही पार्ट में आ रहा है आपका ये, ठीक है।
सिंपल सी बात है, पहली स्टेटमेंट ऑप्टिकल है। ऑप्टिकल के अंदर लाइट आती है क्या? ऑप्टिकल में लाइट ही होती है। ऑप्टिकल माउस जो होता है ना, आजकल के टाइम में तुमने देखा होगा, जैसे उठाते हो तो थोड़ा नीचे से रेड रेड कलर की लाइट सी तुम्हें दिखाई देती है, तो ये ऑप्टिकल माउस है, ठीक है ना। ये जो आपका डिवाइस है, या यूं कहिएगा ये वाला आपका जो हार्डवेयर डिवाइस है ना, इस हार्डवेयर डिवाइस के अंदर जो है ना आपका क्या रहता है, लाइट ही रहती है, ठीक है। अच्छा सर, दूसरी बात है track ball, this is a text scanning device. Track ball भी माउस की तरह ही होता है, ठीक है। ट्रैक बॉल भी कैसा डिवाइस होता है, माउस की तरह ही होता है, जैसे आपका माउस काम करता है ना वैसे ही है, जिस तरीके से ऐसे रोलर सा रहता है उसके नीचे, तो टेक्स्ट तो नहीं स्कैन करता। टेक्स्ट स्कैन करने के लिए तो आप ओसीआर वगैरह का नाम ले सकते थे, इसका नाम तो नहीं ले सकते। तो ये वाली स्टेटमेंट तो आपकी क्या है, सिंपल सी गलत हो गई है। ईपी रोम मैंने आपको अभी पढ़ाया था, ईपी रोम कल पता नहीं परसों वाले लेक्चर में पढ़ाया था। Erasable programmable read only memory, यही बताया था ना। It content can be erased only once, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। इसके अंदर आप लोग जो है ना बहुत बार मल्टीपल टाइम जो है ना आप अपने इसके इसके अंदर डले हुए डेटा को या कंटेंट को इरेज कर सकते हो। मैंने ये कहा था कि इसमें पहली बात है, इरेज करते समय आपको कौन सी लाइट चाहिए होती है, तो यूवी रेज चाहिए होती है, पहली तो बात ये थी, अल्ट्रावायलेट रेज। दूसरी बात यह है कि आप इसमें can't delete a section of data, can't delete a section of data, आप यानी कि एक डेटा का सेक्शन है, एक टुकड़ा है, वो डिलीट नहीं कर सकते। बस इसकी एक खास बात कहिएगा या इसकी एक बुरी बात कहिएगा, वो यही है आपकी। इसका मतलब यूं हुआ कि इतना बड़ा पेज आपने लिखा है और आपको लगता है ये वाली लाइन गलत हो गई, इस ये वाली लाइन को ही गलत आप काट नहीं सकते। आप सोचो जैसे बैक स्पेस दे दूं मैं भाई इसको हटा के और इस पे नई लाइन, नहीं नहीं नहीं, अगर आपकी थोड़ी सी भी गलती हो गई है ना तो आपको ऑल डिलीट करना पड़ेगा, सारा का सारा डेटा डिलीट करना पड़ेगा। आप जो सेक्शन है ना डेटा का वो नहीं डिलीट कर सकते, कंप्लीट डिलीट करके आपको दोबारा ही लिखना पड़ेगा। तो ऐसा ही आप लोगों को यहां से याद कर लेना है डियर, ठीक है ना। हाँ उदित, मैंने कल ही बताया था आपको 12 जो सेंटीमीटर का होता है, मैंने बताया था कल ही की क्लास में। कल वाली क्लास देख लेना, उसके अंदर ये वाला क्वेश्चन भी आ जाएगा। तो UV rays can't delete a section of data. तीसरी बात है कि डेटा को डिलीट करने के लिए, ठीक है ना, डेटा को डिलीट करने के लिए एमएम में पूछा तो हाँ सेंटीमीटर को आप कन्वर्ट कर दोगे एमएम में भी, कोई बात नहीं है। अच्छा आ, ये तो हो गया। तीसरा क्या बात बताई थी मैंने आप लोगों को, तीसरी बात मैंने बताई थी आप लोगों को कि यहाँ पे आप लोगों को जो है ना डेटा को आ, आप लोग टाइम कितना लगाओगे, 20 से 25 मिनट लगाओगे डेटा को डिलीट करने में, थोड़ा वक्त भी लगता है इसके अंदर, ठीक है। तो ये तीनों चीजें आप लोगों को पता रहनी चाहिए, सुपर इंपॉर्टेंट है ये वाली बात। चलिए आगे जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास में कौन सा क्वेश्चन आता है कि laser printer can be described as, again एक हार्डवेयर डिवाइस है आपके आगे, बताइएगा कि लेजर प्रिंटर को आप लोग किस प्रकार से डिस्क्राइब करोगे। एज it is मैंने पढ़ा चुका हूं मैं, बस आप लोगों को बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। जय जगन्नाथ भाई श्री।
लेजर प्रिंटर किसमें आता है? ये लाइन प्रिंटर का पार्ट है, कैरेक्टर प्रिंटर का पार्ट है, पेज प्रिंटर का पार्ट है, या both character and line printer का पार्ट है। इजी सवाल है ये, ध्यान दोगे तो अगर ये पेज प्रिंटर का पार्ट है। मैंने आपको बताया था एक प्रिंटर जो होता है ना उसको आप लोग कहा करते हो इम्पैक्ट प्रिंटर, और दूसरा प्रिंटर जो होता है ना उसको आप लोग कहा करते हो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। अगर याद आ रहा हो तो आपको ये दो चीज मैंने बताई थी, ठीक है। अच्छा सर, जो आपका इम्पैक्ट प्रिंटर था ना, इसके अंदर एक तो आया था आपका कौन सा, एक तो इसके अंदर आया था कैरेक्टर प्रिंटर आया था। कैरेक्टर प्रिंटर के अंदर मैंने कहा था जो एक बार में अपना पूरा एक अक्षर लिखता है, और इसके अंदर एक प्रिंटर आपको मैंने बताया था कौन सा, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर बताया था, ठीक है ना। और एक बताया था मैंने इसके अंदर कौन सा आपको, एक बताया था डेजी व्हील प्रिंटर बताया था। ये दो प्रिंटर मैंने इसके अंदर बताए थे। एक मैंने इसी के अंदर इंपैक्ट के अंदर लाइन बताया था, दूसरा टाइप लाइन प्रिंटर के अंदर मैंने एक तो कहा था इसके अंदर आता है चेन प्रिंटर आता है, और दूसरा आता है ड्रम प्रिंटर आता है, ड्रम। तो आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिएगा कि इसके अंदर लाइन तो हो ही गई नहीं सकता, क्योंकि लाइन में तो लेजर कहीं आया ही नहीं, देखो चेन और ड्रम आया है। कैरेक्टर भी नहीं हो सकता, डॉट और डेजी आया इसके अंदर तो, तो मतलब ये दोनों ऑप्शन तो गए कट सीधा सीधा। अच्छा, यहाँ नॉन इंपैक्ट प्रिंटर के अंदर जो है ना आपका, यहाँ पे एक तो आता था कौन सा, थर्मल प्रिंटर है, याद रखना, थर्मल सॉरी थर्मल प्रिंटर जो है ना आपका ये होता है। दूसरा कौन सा होता है, दूसरा होता है यहाँ पे आपका इंक जेट प्रिंटर होता है। तीसरा कौन सा होता है आपका, तीसरा आपके पास में यहाँ पे होता है यही लेजर प्रिंटर, ठीक है ना। अच्छा, लेजर प्रिंटर जो है ना इसको, इसका स्पीड पीपीएम में मेजर करते हैं, पेज पर मिनट, मतलब ये एक बार में पेज निकालता है, लगभग 24 से 30 पेज जो है ना इसकी स्पीड रहती है। इसी करके लेजर प्रिंटर को आप पेज प्रिंटर भी कहते हो, क्योंकि पेज प्रिंट किया करता है ये आपका, ज्यादातर पूरा पूरा पेज प्रिंट करता है ये। जैसे ये तो लाइन, ये करेक्टर प्रिंट कर रहे हैं, ये लाइन प्रिंट कर रहे हैं, वो पूरा पूरा पेज निकालता है आपका, ठीक है। हाँ, इसके आगे इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वगैरह होते हैं, लेकिन हमारा क्वेश्चन यहाँ तक ही पूरा हो गया तो हम पेज प्रिंटर को ही मान लेते हैं। एक बात और याद रखिएगा, प्रिंटर का यूनिट क्या होता है ये भी हमने पढ़ा होगा कभी, आपने, आपको याद है तो बता दो आप लोग, ठीक है ना। प्रिंटर जो है ना, प्रिंटर, इस प्रिंटर का यूनिट क्या होता है, अगर हम लोग देखने की कोशिश करें कि प्रिंटर का यूनिट क्या मिलेगा तुम्हें, तो बताना मुझे प्रिंटर का यूनिट क्या मिलेगा। तो प्रिंटर का यूनिट जो होता है ना आपका यहाँ पे, वो होता है डीपीआई, ठीक है ना, डीपीआई। डीपीआई का मतलब क्या होता है, डीपीआई का मतलब होता है आपका डॉट पर इंच होता है, डॉट पर इंच होता है, ये याद रखिएगा आप लोग, डॉट पर इंच, ये है प्रिंटर का यूनिट। एक सवाल और पूछता है, हालांकि बहुत इजी पूछता है वो, कि प्रिंटर की शॉर्टकट कमांड क्या होती है बता दो, तो वो तो खैर बहुत इजी है, प्रिंट की shortcut command sorry control plus में पी, ये शॉर्टकट कमांड है, एकदम सिंपल है।
चलिए सर आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा जो सवाल आता है वो क्या है कि which of the following is an example of input device, बताइएगा। इन सभी लेक्चर्स का पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम हैंडल पे। मेरा टेलीग्राम चैनल है सुनील सर testbook. आप सभी के सभी बच्चे सुनील सर testbook नाम के टेलीग्राम चैनल को आसानी से ज्वाइन कर लीजिएगा और इसको ज्वाइन करने पे आपको इन लेक्चर्स की और बाकी और पुराने लेक्चर्स का पीडीएफ अपडेट कर किया हुआ ही मिलेगा वहाँ पे आपको, ठीक है। कोई एक आधे लेक्चर का रह गया है तो वो भी आपको दोबारा से एग्जामाइन करके और पीडीएफ वहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा डियर, ठीक है। तो आप सुनील सर testbook नाम के टेलीग्राम हैंडल को सभी बच्चे जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। सो, और इस सेशन को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक तो कर दीजिएगा, इतना तो काम कर ही सकते हैं। लाइक और शेयर करने में तो क्या ही जोर आता है। हर चीज़ के स्टेटस लगाते हो, कभी हमारी क्लास के भी स्टेटस लगा लिया करो भाई। हम्म, सुबह सुबह। नहीं मिला है, प्रिंस कुमार कह रहे हैं कि नहीं मिला। क्या नहीं मिला प्रिंस, बताओ तुम्हें क्या चाहिए तुम्हें? हम्म? अच्छा जी, इस सवाल का ठीक आंसर रहेगा बार कोड रीडर। अब आपको ना इनपुट डिवाइस कौन कौन से हैं वो बताइएगा, ठीक है ना। कौन सी क्लास का पीडीएफ नहीं मिला बेटा ये बताओ। वहाँ पे लगभग क्लासेस के पीडीएफ है ही हैं। हाँ, शायद कल वाली क्लास का पीडीएफ वहाँ पे अपडेट नहीं हुआ होगा, बाकी क्लासेस के इससे पहले वाली मेमोरी क्लास करवाई थी या और का आपका टॉपिक करवाए थे वो वहाँ पे अपडेटेड है। फाइल सेक्शन पे क्लिक करो, सीधे कई बार नहीं मिलते क्योंकि बेसिकली क्या है कि बहुत सारी और भी पोस्ट होती है, उस पर क्लिक करोगे, फाइल्स पे जाओगे तो वहाँ पे पीडीएफ का भंडार है, खोल के देखोगे इतने पीडीएफ है कि सारे पढ़े भी ना जाएंगे एक बार में, तो हाँ वो अपडेट हो जाएगा, ठीक है ना। तो बार कोड रीडर तो एक इनपुट डिवाइस है, ये तो ठीक है। अच्छा, बहुत सारे और इनपुट डिवाइस भी होते हैं, जैसे आप याद करो तो कौन कौन से इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड जो है ना आपका, ये एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है ना। माउस जो है ना वो एक आपका इनपुट डिवाइस है। ट्रैक बॉल जो है ना वो एक इनपुट डिवाइस है आपका, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा हमने कहा था एम आई सी आर, ये एक इनपुट डिवाइस है। चलो आज आप मुझे एम आई सी आर का फुल फॉर्म बताना, क्या होता है एम आई सी आर का फुल फॉर्म बताना, आसानी से शायद पता होगा आपको एम आई सी आर का फुल फॉर्म। बैंक के अंदर इसका यूज किया जाता है आपका, ठीक है ना। बैंक में चेक को रीड करने के लिए इसका आसानी से यूज करते हैं हम लोग, ठीक है। M I C R magnetic ink character recognition होता है, ध्यान रखना ये। ऐसे ओ सी आर होता है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन रीडर होता है आपका। इसके अलावा ओ एम आर होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है। इसके अलावा ये बी सी आर होता है जो अभी दे रखा है हमें, ये, ये बार कोड को रीड करता है हमारे।
इसके अलावा हमारे पास में जो है ना और इनपुट डिवाइस कौन सा होगा, स्कैनर जो होता है ना, स्कैनर, स्कैनर एक इनपुट डिवाइस था। इसके अलावा जिससे मैं बात कर रहा हूँ माइक्रोफोन जो होता है, जिसको आप लोग माइक के नाम से जानते हैं, ये भी तो एक इनपुट डिवाइस ही है। जिससे मैं लिख रहा हूँ S T Y L U S, stylus pen जो होता है ना, इस टाइप के पेन जो लिखने वाले के यूज़ करते हैं, उसका भी हम लोग यूज़ किया करते हैं। कहाँ पे इसका भी यूज़ हम लोग करते हैं इनपुट डिवाइस के अंदर। इसके अलावा हम लोग जो ना लाइट पेन को भी इनपुट डिवाइस ही मानते हैं, लाइट पेन को भी। इसके अलावा हम लोग जो है ना गेम खेलने के लिए यूज़ किया जाता है जॉयस्टिक होता है, ठीक है ना, जॉयस्टिक होता है, ये कंप्यूटर में गेम पोर्ट से ही कनेक्ट होता है आपका। गाड़ी में गियर देखा होगा तुमने, वैसा वैसा ही दिखने में जॉयस्टिक होता है, एज it is वही जॉयस्टिक ही है आपका एक प्रकार से समझो। कभी वीडियो गेम्स वगैरह किसी ऐसे शोरूम मॉल में वो बड़ी बड़ी मशीनें वगैरह लगा देते हैं ना, वहाँ पे जनरली ऐसे ऐसे डिवाइस रखे होते हैं, ठीक है ना, जॉयस्टिक गेम खेलने के लिए। और इनपुट डिवाइस कौन सा होता है सर? और इनपुट डिवाइस होता है डियर आपका डिजिटल कैमरा जो होता है, डिजिटल कैमरा, ये एक इनपुट डिवाइस में आता है आपका। इसके अलावा आपका जो है ना डिजिटल कैमरा के अलावा वेब कैम जो होता है, वेब कैम, वेब कैम एक आपका इनपुट डिवाइस होता है। अच्छा, और इनपुट डिवाइस आपके पास में कौन सा होता है? और इनपुट डिवाइस आपके पास में होता है फिंगरप्रिंट स्कैनर, या आप लोग बायोमेट्रिक स्कैनर भी कह सकते हो, ठीक है ना, बायोमेट्रिक स्कैनर या फिंगरप्रिंट स्कैनर, ठीक है ना, फिंगरप्रिंट स्कैनर, ठीक है ना। ये जो है आपका, ये भी एक प्रकार का इनपुट डिवाइस ही होता है। जब आप अटेंडेंस वगैरह लगाते हो ना, तो वो वाला एक इनपुट डिवाइस ही है। प्रिंटर इनपुट नहीं होता बेटा, प्रिंटर आउटपुट डिवाइस होता है, ठीक है। अच्छा सर, इसके अलावा आपका होता है एडीएफ। एडीएफ का मतलब होता है क्या? एडीएफ का मतलब होता है आपका ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर, ठीक है ना, ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर, ठीक है ना। अपने आप डॉक्यूमेंट जो है ना आपका वो अंदर चला जाना। आप लोगों ने नोटिस किया है क्या? प्रिंटर को देखा होगा कभी आपने, प्रिंटर के ऊपर जो बड़े बड़े से फोटोकॉपी वाली शॉप पे जाते होंगे आप लोग, या आजकल मल्टी फंक्शन प्रिंटर आते हैं, तो उनके ऊपर ना एडीएफ होता है, कागज रख देते हो अपने आप एंटर करता रहता है, लेके चलता रहता है वो आपका, that is ADF. ADF कहते हैं उसको आप लोग, ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर के नाम से जानते हो इसको आप लोग, ठीक है। अच्छा सर, इसके अलावा हमारे पास में यहाँ पे और इनपुट डिवाइस कौन से देखने को मिलेंगे आपको? टच पैड होता है एक, ठीक है ना, टच पैड। मैंने टच स्क्रीन नहीं कही है, मैंने टच पैड कहा है, जो लैपटॉप के ऊपर रहता है ना टच पैड, वो वाला, ठीक है ना, तो वो भी आपको याद रखना है। कंप्यूटर के पोर्ट्स पे भी लेक्चर जरूर आएंगे डियर हामिद जी, ऑफकोर्स देता हूँ बच्चा, ठीक है। नेटवर्क वाले सेक्शन जो आएगा ना उसके अंदर, या इंटरनेट, इंटरनेट वाले सेक्शंस में जरूर दे दूंगा मैं, ठीक है, सारे पोर्ट्स करवा दूंगा, जितने भी पोर्ट्स होते हैं आपके, पोर्ट्स के कलर भी करवाते हैं, थोड़ा और डिटेल लेके जाऊंगा। जैसे यूएसबी में भी कलर्स होते हैं, जैसे यूएसबी तो एक पोर्ट हो गया, इसका ब्लू होता है, वाइट होता है, रेड होता है, वॉयलेट होता है, ये सारे कलर वाले जो होते हैं ना वो भी सारे करवा दूंगा, ठीक है हामिद, चिंता ना करना।
तो टच पैड जो होता है ये भी एक आपका एक इनपुट डिवाइस के अंदर ही आता है। इसके अलावा आपका टच स्क्रीन जो होता है ना, ये इनपुट आउटपुट दोनों में आता है, क्योंकि देखो टच स्क्रीन है, ये मैंने यहाँ पे टच किया, इनपुट हो गया, सेम टाइम पे मुझे मिल रहा है, तो ये आउटपुट भी हो गया आपका यहाँ पे, ठीक है। अच्छा सर, इसके अलावा हमारे पास कौन से और इनपुट डिवाइस है? सोचो जरा, आप दिमाग पे जोर डालो कि हमारे और कोई इनपुट डिवाइस बच गए क्या? हाँ, एक बच गया हमारा, कौन सा? स्मार्ट कार्ड रीडर बच गया। Smart card reader, smart card reader जो होता है ना, ये भी एक इनपुट डिवाइस है। जैसे आप एटीएम मशीन के पर पास कार्ड लेके गए, कार्ड को स्कैन किया है, जिस मशीन ने स्कैन किया है वो आपका एक इनपुट डिवाइस बन गया। या यूं कहो वो छोटा सा पहले कार्ड रीडर होता है, उसमें चिप डाल के स्कैन किया करते थे ना हम लोग, वो भी एक आपका कार्ड रीडर ही है, या स्मार्ट कार्ड रीडर ही बन गया आपका वो भी, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास में एक डिजिटाइजर होता है, पेन टैब टाइप से, ठीक है ना। डिजिटाइजर से आप कुछ लिखते हो ग्राफिक प्लेट्स पर, वो आपका वहाँ पे दिखाई देता है। सलोनी जॉयस्टिक तो लिख दिया मैंने, ये रहा, ठीक है, ये रहा जॉयस्टिक। तो ये सारे इनपुट डिवाइस है डियर, ठीक है ना। रिमोट सेंसर भी कह सकते हो, आईआर स्कैनर, ठीक है ना, रिमोट और आईआर स्कैनर जो आप अपने रिमोट्स वगैरह को यूज़ किया करते हो। इंफ्रारेड स्कैनर जो होता है ना वो वाला। मोडेम इनपुट आउटपुट दोनों डिवाइस होता है, ठीक है ना, केवल इनपुट डिवाइस नहीं है, ये केवल इनपुट डिवाइस वाले हैं आपके, ठीक है। तो इनको सबको आप लोगों ने याद करना है, ये सुपर इंपॉर्टेंट है। यहाँ से सवाल देखो लगभग बन जाता है, ठीक है ना। तो इनको अच्छे से संभल के याद करना, और एक बार में याद नहीं होंगे, दो तीन चार बार इनको रिवाइज करना आप लोग। I try कि जब भी ये सवाल आए तो मैं ये सारे आपको लिख लिख के समझाऊं, दोबारा बताऊं, दोबारा चार बार पांच बार बताऊं, ताकि आपकी जुबान पे चढ़ जाए। लेकिन फिर भी मैं मेहनत करूंगा करूंगा, लेकिन तुम भी अपने लेवल पे मेहनत करना और इन्हें लिख लिख के याद करना। याद करोगे तो एटलीस्ट इससे कॉन्फिडेंट हो जाओगे इस टॉपिक से रिलेटेड कि मुझे इनपुट डिवाइस तो एटलीस्ट सारे आते हैं। अरे बहुत बेसिक सवाल है, सिंपल पूछता। देखो इस टाइप का क्वेश्चन होता है कि which of the following is an example of input device. बहुत सिंपल सवाल होता है ये, पता है तो सेकंडों में आंसर करके आगे निकल जाओगे आप, ठीक है। चलिए सर आगे चले थोड़ा सा, और अगला सवाल क्या रहेगा हमारा यहाँ पे, ठीक है ना। और जब बाकी जो ऑप्शन में दे रखे थे ना आपके, वो सारे आउटपुट डिवाइस थे, क्योंकि स्पीकर आपको पता है आउटपुट डिवाइस है। डीएलपी का मतलब होता है डिजिटल लाइट प्रोसेसिंग प्रोजेक्टर है। अगेन है तो प्रोजेक्टर तो आउटपुट ही है, लाइट को फेंकता है, ठीक है ना, जिसके अंदर आपका आउटपुट डिवाइस ये होता ही है आपका, ठीक है ना। माइक बता दिया डियर, माइक्रोफोन को ही माइक कहते हैं आप, और प्रिंटर तो खैर आपका आउटपुट है ये, नो डाउट। चलिए सर अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं, इसका जवाब दीजिएगा आप लोग। In the context of computer mouse the left button help to, left button, अच्छा आप माउस को पकड़ लिया है हार्डवेयर डिवाइस में, और उस माउस का जो लेफ्ट बटन है आपका, लेफ्ट बटन हेल्प टू किसके लिए, the item while the right button help to the menu. मतलब दो ऑप्शन दे रखे हैं, दो फिलिंग the blanks दे रखे हैं, दोनों में आपको क्या फिल करना है। लेफ्ट बटन किसके लिए यूज होता है और राइट बटन किसके लिए यूज होता है। Select display, display select, read write, write read, ऐसे करके ऑप्शन दिए हैं।
थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हो, लेकिन हल्का सा समझोगे सवाल को और फिल करके पढ़ोगे तो शायद आंसर आ जाएगा। ज़्यादातर आंसर आप लोगों का है ए वाला ऑप्शन है ऑलमोस्ट, ठीक है ना, ए वाला ऑप्शन ही है आपका ठीक आंसर। तो लेफ्ट बटन जो होता है ना डियर, वो किसके लिए होता है आपका? लेफ्ट बटन होता है सिलेक्ट करने के लिए, और जो आपका राइट हेल्प किया करता है किसका, डिस्प्ले the menu, menu को दिखाने के लिए। जैसे आप राइट क्लिक किया करते हैं सिंपली, तो आपका इस तरीके का कोई मेन्यू जो है ना वो खुल जाएगा आपका, ठीक है ना। उसके अंदर आपका बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं, जैसे आप रिफ्रेश करते हैं, प्रॉपर्टीज वगैरह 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 इस टाइप से खुल जाता है ना। तो मेन्यू ओपन करने के लिए रहता है आपका ये, ठीक है। चलिए सर अगला सवाल आपके पास में यहाँ पे कौन सा आता है, ये पूरा माउस देख के भी थोड़ा अंदाजा लगा सकते हो। नॉर्मली क्या होता है, थोड़ा मतलब आजकल स्टैंडर्ड किस्म के माउस, एक तो लेफ्ट माउस बटन होता है ये वाला, एक राइट वाला होता है, एक बीच में स्क्रॉल व्हील होता है, ये स्क्रॉलिंग करने के लिए होता है। एक हालांकि एक साइड बटन भी होता है इसके अंदर, ठीक है ना, ऑन ऑफ या मल्टीपर्पज टाइप से कह दीजिएगा, इसको छोड़िएगा। नॉर्मली आपका लेफ्ट और राइट ऐसे दो, और बीच में एक बटन भी होता है, तीसरा बटन कहलाता है एक्चुअली, वो स्क्रॉलिंग के लिए कहलाता है, वो पेज को अप डाउन करने के लिए, ठीक है। चलिए सर आगे जाते हैं हम लोग। यहाँ पे स्क्रॉल बटन आपको पता है, स्क्रॉल अप डाउन वगैरह करना होता है। साइड बटन जो आप कह रहे थे ना, साइड बटन, इसका एक्चुअली काम है are programmed to perform action such as moving backward forward through web pages in web browser. ये थोड़े स्पेशल टाइप के माउस होते हैं जिनके अंदर अगर ये साइड बटन भी लगा हुआ है, आमतौर पे आपको ये सस्ते माउस लेते हैं आप या छोटा अपने घर पे कंप्यूटर यूज करें तो उनके अंदर ऐसा माउस आप देखते नहीं हो, जिनका बहुत ज़्यादा ऐसे वेबसाइट पे काम हो और माउस ही, वैसे तो क्या है कि शॉर्टकट की भी यूज़ कर सकते हैं इन पे, लेकिन फिर भी अगर आपको वेबसाइट पे जो है ना वो मूव करना हो, बैकवर्ड फॉरवर्ड जाना हो वेब वेब पेजेस पे, तो आप लोगों को ये साइड बटन का इस्तेमाल करना होता है, थोड़ा और जल्दी फास्ट काम करवाने के लिए होता है, ठीक है। तो आप मतलब मोटे तौर पे माउस के तीन ही बटन याद करोगे, लेकिन थोड़ा डिटेल में जाने की कोशिश करते हो तो उसके अंदर एक साइड बटन भी होता है, ऐसा समझ सकते हो। वेब पेजेस के अंदर फॉरवर्ड या बैकवर्ड जाने के लिए इसका इस्तेमाल किया करते हैं इंटरनेट जब चलाते हैं तब। चलिए सर अगला सवाल आपका है, print screen key on computer keyboard belong to which of the following categories? Typing keys, function keys, control keys, special purpose key. Print screen key आपका कीबोर्ड पढ़ाया था सर ने, कीबोर्ड के अंदर एक बटन होता है, आपने देखा होगा, उसके ऊपर लिखा होता है आपका क्या, प्रिंट स्क्रीन, ठीक है ना। प्रिंट स्क्रीन होता है, P R T S C R होता है वैसे तो वो, ठीक है ना। आ, चलो मैंने प्रिंट एस सी आर लिख दिया आपको। तो ये किस प्रकार का बटन होता है, इन्होंने सवाल अब ये पूछा है आप लोगों से, क्या ये टाइपिंग टाइप का बटन होता है, क्या ये फंक्शन होता है? देखो फंक्शन तो आप सीधा काट दो, क्यों? क्योंकि फंक्शन तो F1 से F12 तक देखने को मिलेगा तुम्हें। कंट्रोल में तो खाली कंट्रोल ही रहता है। टाइपिंग की के अंदर तो क्वेटी कीबोर्ड होता है आपका, आपने कीबोर्ड के ऊपर देखा होगा क्या डब्ल्यू ई आर टी वाई ऐसे ऊपर लिखा होता है, तो यही क्वेटी होता है आपका। तो ये जो बच गया ना ऑप्शन, वो यही है कि स्पेशल पर्पस की है।
अगर आप लोग विंडो के साथ में, ठीक है ना, विंडो प्लस में P R T S C R button को दबाएंगे, अगर आप विंडो प्लस में P R T S C R button को दबाएंगे तो इससे कंप्यूटर का स्क्रीनशॉट आएगा, ये ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। इसे क्या आएगा, कंप्यूटर का स्क्रीनशॉट आएगा आपका, ठीक है ना, कंप्यूटर का स्क्रीनशॉट जो है ना वो इसी से ही निकल के आएगा आपका। सो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना आप लोग। चलिए सर आगे जाते हैं हम लोग। अगला जो सवाल हमारे पास में रहेगा वो कौन सा है? आ, अच्छा एक ना कंट्रोल की से मुझे और याद आ रहा है, मतलब अगर मैं कंट्रोल की यूज़ करता, ठीक है ना, सी टी आर एल जिसको शॉर्ट में कहते हैं, कंट्रोल, कंट्रोल के साथ में आपका रहता है S H I F T shift रहता है, और इसके साथ में रहता है कंट्रोल शिफ्ट और एल्ट की, ठीक है ना। ये तीन आपके बटन हैं, इन तीन कीज़ को अगर आप यूज़ करते हैं तो इनको आप लोग कहा करते हैं क्या, मॉडिफायर्स की के नाम से जाना करते हैं डियर, ठीक है ना। मॉडिफायर की के नाम से इनको आप लोग जाना करते हैं डियर, ठीक है। मॉडिफायर की एग्जाम में ये सवाल वैसे पूछा है बहुत बार इन्होंने कि मॉडिफायर की किसे कहते हैं, तो आपको अच्छे से याद रखना है कि कंट्रोल शिफ्ट और एल्ट इन तीनों की को आप लोग मॉडिफायर की के नाम से जानते हैं। चलिए सर अगला सवाल क्या है कि system software act act as a bridge between the hardware and software. अब बड़ा ध्यान से सुनना है इस सवाल को आप। मेरे पास में एक सॉफ्टवेयर होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। मैंने पहले तो लिया हार्डवेयर लिया यहाँ पे, ठीक है ना, ये मेरा हार्डवेयर हुआ। हार्डवेयर क्या है ये बात आप इससे पहले वाले सवालों में देख चुके हो और नॉर्मली आपको पता लग गया जिसको आप टच कर सकते हो वो हार्डवेयर है आपका, कॉमन है, ठीक है सर। अच्छा सर हार्डवेयर को चलाना है मुझे, मतलब मैं मेरा बहुत अच्छा सा डिवाइस ले आया, चाहे वो मेरा लैपटॉप है, चाहे वो कंप्यूटर है, चाहे वो मोबाइल है, है तो सारे हार्डवेयर ही। इनको चलाना है, इनको चलाने के लिए सबसे पहले आपको पा, आपके पास में क्या चाहिए, सॉफ्टवेयर चाहिए होगा ना आपके पास में, कॉमन सेंस है, मतलब उसमें विंडो चाहिए ना, ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए ना, कंप्यूटर तो विंडो चाहिए, मोबाइल है तो भी उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए, चाहे एप्पल का है तो आईओएस चाहिए, नॉर्मल है तो एंड्रॉइड चाहिए, सिम्बियन चाहिए, जो भी टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम तुम दे सकते हो वो उसके अंदर चाहिए चलाने के लिए। तो अकेला हार्डवेयर तो नहीं चल सकता है, ठीक है ना। अच्छा आपने उसके अंदर क्या कर दिया, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर डाला आपने, ठीक है ना, एक उसके अंदर सिस्टम सॉफ्टवेयर डाला। अभी मैं पढ़ाऊंगा आप लोगों को आगे जाके ये कि सिस्टम सॉफ्टवेयर ही क्या होता है। फिलहाल के लिए अभी नाम पढ़ लो कि हाँ एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो सिस्टम को चलाने के लिए होता है, ठीक है। अच्छा सर हार्डवेयर, हार्डवेयर के ऊपर मैंने सिस्टम सॉफ्टवेयर तो रख दिया, ठीक है। अब एक बात बताइए, जब भी आपको एक बिल्कुल ब्रांड न्यू फोन लेके आते हैं, उसको ऑन करते हैं, ऑन हो जाता है ना वो, <clears throat> होता है कि नहीं होता? हाँ सर बिल्कुल होता है। ब्रांड न्यू फ़ोन होता है कंपनी का, वो ऑन हो जाता है और ऑन होते होने के साथ साथ जो है ना उसके अंदर आपका एक एंड्रॉयड का प्योर आपको वर्जन दिखाई देता है, के साथ साथ आपको पूरा फ़ोन आपका हार्डवेयर अच्छा है।
अब आप फ़ोन लाते ही, नया फ़ोन लाते ही उसमें क्या क्या काम करते हैं। अब सबसे पहले अगर एंड्रॉयड फ़ोन लाएं तो प्ले स्टोर पे जाओगे, या आईफोन लाए हो तो उसमें ऐप स्टोर पे जाओगे और वहाँ पे आप एप्लीकेशन इंस्टॉल करना स्टार्ट करोगे। अब आप डेली लाइफ में यूज़ करते हो, फॉर एग्जांपल इंस्टा यूज़ करते हो, फेसबुक यूज़ करते हो, टेलीग्राम यूज़ करते हो, या आप लोग व्हाट्सअप यूज़ करते हो, या जो आपके यूजेबल एप्लीकेशंस हैं उनको आप यूज़ करते हो, तो करोगे क्या आप लोग, सिंपल सी बात, आप यूज़ करने की कोशिश करोगे, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यूज़ करने की कोशिश करोगे। तो आप क्या करोगे, सिस्टम सॉफ्टवेयर के ऊपर ही एप्लीकेशन डालने की कोशिश करोगे, ठीक है ना। इसी के ऊपर ही आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है ना उसको इंस्टॉल करोगे डियर, ठीक है ना। ये भी बात आपको यहाँ से याद कर लेना है डियर, ठीक है ना। हाँ बेटा, शॉर्टकट की सिस्टमेटिक सारी चीज़ें आएंगी, ठीक है ना। और बाकी अगर आपको अब वैसे तो अगर रेगुलर लाइव पढ़ना है तो देखो सीक्वेंस में सारी आएगी। अगर आपको आज ही पढ़ना है कि मुझे शॉर्टकट की सारी अभी दो आप, तो बेटा एक काम करो, मेरी क्लासेस यहाँ पे बहुत सारी पड़ी है, Sunil Bishnoi sir computer search कर लो यूट्यूब पे, अ, Sunil Bishnoi sir computer testbook search कर लो, वहाँ पे आपको मेरी क्लासेस दिख जाएगी और आसानी से आप मेरी क्लासेस एक्सेस कर लो, प्रीवियस क्लासेस देख लो। और अगर नई क्लासेस देखनी है तो आएगी, सिस्टमेटिक तरीके से सारा पढ़ाऊंगा, ठीक है बच्चा। फिलहाल के लिए जो क्वेश्चन समझा रहा हूँ इसको एक्सप्लेनेशन सुन लिया, समझ में आ गया ये क्वेश्चन, एक बार इसको समझो ध्यान से, ठीक है ना। और ये समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, फिर अगला कंसेप्ट पे जाएंगे हम, ठीक है। तो हम क्या कह रहे थे कि हमारे पास में ये हार्डवेयर होता है, ठीक है ना। तो हार्डवेयर, हार्डवेयर के ऊपर क्या होता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर का मतलब क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर का मतलब ये होता है आपका यहाँ पे कि आपने कोई भी इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम डाला। अब जब भी नया फोन लाते हैं तो सर ने कहा है कि उसके अंदर कोई ऐप डालते हो आप लोग, यही सेम सीक्वेंस होता है ना आपके पास में। अब पूरा सवाल ये पढ़ो कि system software acts as a, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर काम करता है एक पुल की तरह, एक ब्रिज की तरह, बिटवीन। ब्रिज क्या करता है, दो जगहों को जोड़ता है ना आपका, दो को जोड़ेगा, मतलब किसके बीच में, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के, ठीक है ना। हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर जो है ना ये आपका इन पुल की तरह जोड़ता है। उस कॉमन सेंस ही बात है आपका, ब्रिज की तरह जो ना सिस्टम सॉफ्टवेयर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में ही आता है एप्लीकेशन आपका, एप्लीकेशन इन दोनों के बीच में ये लगा हुआ है आपका। एकदम आसानी से समझ गए होंगे, एक डी वाला ऑप्शन इसका सही है। हाँ, अब आपको थोड़ा डिटेल समझाते हैं, सॉफ्टवेयर पे लाते हैं आपको, ठीक है ना। सॉफ्टवेयर पे, सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर में दो टाइप होते हैं आपके। एक होता है आपका जिसका नाम होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर, और एक एप्लीकेशन होता है, ठीक है ना। एक सॉफ्टवेयर होता है एप्लीकेशन, एप्लीकेशन।
ये तो अपने लिए है, इसको तो छोड़े, एक बार इसके ऊपर आइएगा आप लोग। क्या है सिस्टम सॉफ्टवेयर जो होता है ना बच्चा आपका, इसके अंदर एक आता है पहले नंबर पे system management software, system management software, ठीक है। अच्छा सर, दूसरा इसके अंदर आता है सिस्टम डेवलपमेंट सॉफ्टवेयर, ठीक है। तीसरा इसके अंदर आता है सिस्टम सपोर्ट सॉफ्टवेयर। अब आपने ये क्या लिख दिया सर, हमें तो सिस्टम सॉफ्टवेयर ही पता था, अब ये क्या हो गया सर बता दीजिएगा। आसान है, बहुत मुश्किल नहीं है, एकदम आसान है, बताइएगा क्या है सर ये आपका। ये देखो सर, ऐसा होता है आपका यहाँ पे कि सिस्टम मैनेजमेंट जो सिस्टम को मैनेज करता है, सिस्टम डेवलपमेंट जो सिस्टम को बनाने में हेल्प करवाता है, सिस्टम सपोर्ट जो मदद करता है, हेल्प करता है, उसको सपोर्ट कहा करते हो आप लोग। अब पेपर में क्या सवाल आएगा सर, वही बताता हूं आपको मैं। एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा, यहां से क्वेश्चन निकलता है थोड़ा स्टैंडर्ड लेवल का आपका। आपसे पूछेगा कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है ना वो किसका एग्जाम्पल है, तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जो कंप्यूटर के अंदर होता है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम, वो आपका एग्जाम्पल होता है my dear system management का होता है। अब देखो हर किसी बच्चे को ये तो बहुत ढंग से पता होता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर है, किसी मर्जी बच्चे से पूछ लो सबको पता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है, कोई नो डाउट ही नहीं है इसमें। लेकिन कई बार वो पेपर में थोड़ा सवाल डिटेल पूछता है, और ये ऐसा नहीं है कि मैंने एक बार कोई पेपर में देखा होगा, मैंने इसको शायद दसियों बार पेपर में रिपीट होते देखा होगा, ठीक है ना। और उसमें ये सवाल मैंने देखा है कि operating system is a type of system management system, development system, support software, ऐसे सवाल दे देते हैं वो। अब क्या करें, तब आपको आंसर लगाना है सिस्टम मैनेजमेंट है, सिस्टम तो है पर सिस्टम को मैनेज करने वाला एक सॉफ्टवेयर होता है। आगे जाके इसका भी डिटेल आएगा, इसके भी बहुत सारे क्वेश्चन वगैरह हम सब करेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए अभी इतना याद करो कि सिस्टम मैनेजमेंट में ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। अब सिस्टम डेवलपमेंट में क्या होता है, इसके अंदर आता है मेरे बच्चा लैंग्वेज ट्रांसलेटर आता है, ठीक है ना। लैंग्वेज ट्रांसलेटर जो है ना वो इसी के अंदर आता है। लैंग्वेज ट्रांसलेटर का मतलब क्या हुआ सर आपका, लैंग्वेज ट्रांसलेटर का मेरा मतलब ये हुआ, इसी के अंदर आता है आपका असेंबलर आता है आपका, ठीक है ना, असेंबलर आता है। इसी के अंदर आपका जो है ना वो आता है क्या, कंपाइलर आता है, ठीक है ना, कंपाइलर। इसी के अंदर आता है आपके पास में यहाँ पे इंटरप्रेटर आता है, ठीक है ना, इंटरप्रेटर। सुना है तुमने इनके नाम कभी ना कभी? अब पक्का ही सुना होगा, ऐसा थोड़ा ना कि नहीं सुना होगा आप लोगों ने, कंफर्म सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है ना। असेंबलर सुना होगा, कंपाइलर सुना होगा तुमने, और के साथ साथ जो है ना तुमने इंटरप्रेटर भी सुना होगा। ना केवल तुमने सुना होगा, ठीक है ना, राम राम गुरुदेव, राम राम भाई, ठीक है ना।
पर ये नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। अब देखो तुमने असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर सुन तो लिए हैं, चलो ठीक बात है, लेकिन इनको आज के बाद में इस तरीके से जो है ना आप लोगों को याद करने हैं डियर, ठीक है ना। इस तरीके से जो है ना इनको आप लोगों को याद करने हैं अच्छे तरीके से। ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आए तो आप लोगों को इनको ऐसे याद करने हैं कि ये होता किसका पार्ट है आपका, ठीक है ना। ये मतलब पार्ट जो है ना ये किसके होते हैं, तो आपको ये याद करना है कि ये वाले पार्ट जो होते हैं ना आपके, ये होते हैं इनके लैंग्वेज ट्रांसलेटर के पार्ट होते हैं आपके, ठीक है ना। तो इसको भी आप लोगों को अच्छे से याद कर लेना है डियर, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं सिस्टम सपोर्ट के अंदर क्या है आपका। इन सब के काम तो बताएंगे रुके रुक के ही, लेकिन अभी के लिए फिलहाल समझो इनके टाइप तो पड़े किसमें क्या होता है। सिस्टम सपोर्ट में क्या क्या आता है अब ये भी बताते हैं आपको। सिस्टम सपोर्ट में क्या आता है। सिस्टम सपोर्ट में एक तो इस ऑप्शन में ही दे रखा है U T I L I T Y, utility software आता है। एक यूटिलिटी के बाद में आता है आपका यहाँ पे क्या, डिवाइस ड्राइवर आते हैं, ठीक है ना, डिवाइस ड्राइवर आता है, है ना। और एक क्या आता है इसके अंदर आपका, एक यूटिलिटी कहिएगा, डिवाइस ड्राइवर कहिएगा, एक इसके अंदर आता है लिंकर और एक इसके अंदर आता है लोडर, ठीक है ना, लिंकर लोडर, ये सारे इसी के ही पार्ट है आपके, ठीक है ना। तो चलिए सर अब हम बात करेंगे इन पे आगे और, पर पहले एक बार इतना तो कर लीजिएगा। यहाँ से सवाल आते हैं, टाइप्स में से सवाल पूछते हैं, इनको तो मैं बताऊंगा अभी आप लोगों को कि काम क्या होता है, चिंता ना करें, जितना लिखा है उतना तो एक्सप्लेन सारा ही करूंगा आपको, मैं पूरा का पूरा एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन फिलहाल के लिए इतना समझ लीजिएगा कि सॉफ्टवेयर जो आपका होता है ना, सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर में एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, एक आपका एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन को तो अभी छोड़ दीजिएगा आप लोग, सिस्टम पे ही रहिएगा, क्योंकि सवाल जो दिया था हमें वो सिस्टम सॉफ्टवेयर का दिया हुआ है। सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है ना आपका, वो क्या है, ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर के बहुत क्लोज होता है, कंप्यूटर ही इससे चलता है एक्चुअली। इसके अंदर मैंने आप लोगों को यहां से दिखाया या बताया आप लोगों को क्या कि एक तो सिस्टम मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होता है आपका, ठीक है ना, सिस्टम मैनेजमेंट, इससे नीचे कुछ लिखा ही नहीं है बेटा, लिंकर ही है सबसे नीचे, ठीक है ना, इससे कुछ नीचे लिखा ही नहीं है, लिंकर उसके पैरेलल में लोडर लिखा है, ऊपर और बता दूंगा, लिख दूंगा। सिस्टम मैनेजमेंट है, इसमें सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग आता है, सिस्टम डेवलपमेंट आता है आपका, लैंग्वेज ट्रांसलेटर होता है, ठीक है ना। लैंग्वेज ट्रांसलेटर के अंदर असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर तीन चीज आती है। सिस्टम सपोर्ट में क्या आता है, यूटिलिटी, डिवाइस ड्राइवर, लिंकर और लोडर, ये आते हैं आपके, ठीक है। चलिए अब इनको ना थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं कि इनका सबका मतलब क्या है, ठीक है। ये तो पूरा लेंदी हो जाएगा, लेकिन लैंग्वेज ट्रांसलेटर और ये वाली चीजें बता देता हूं मैं आपको, ठीक है ना। आ, अगर हम लोग देखने की कोशिश करें यहाँ पे इस वाले सेक्शन के अंदर दिखाता हूं, इसको हटा के मेरे पास में एक पार्ट है असेंबलर।
ठीक है ना, असेंबलर। ये क्या करता है, ये असेंबली लैंग्वेज को, असेंबली लैंग्वेज को बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, बाइनरी लैंग्वेज में। या इस लैंग्वेज में निमोनिक्स कोड होते हैं आपके, स्पेलिंग एम से स्टार्ट होती है, वैसे कहते हैं इसको निमोनिक कोड है। निमोनिक कोड होते हैं, जैसे कि मूव को एम ओ वी लिख दिया, जंप को जे एन पी लिख दिया, क्लियर को सी एल आर लिख दिया, ठीक है ना, एस यू बी लिख दिया, मल्टीप्लाई को एम यू एल लिख दिया, इस टाइप के कोड होते हैं आपके ये। और इन्हीं असेंबली लैंग्वेज, यही असेंबली लैंग्वेज है आपकी, इसी असेंबली लैंग्वेज को आप लोग किस में कन्वर्ट करते हैं, बाइनरी में, यानी कि जीरो वन जीरो वन में कन्वर्ट करते हैं। ये काम होता है इस असेंबलर नाम के सॉफ्टवेयर का। ये सवाल सिंपल ही है, इतना ही जितना लिखा है मैंने उतना ही सवाल पता नहीं कितनी बार आया है। गुड मॉर्निंग बेटा, राधे राधे बच्चा। सिंपल सा ही सवाल है कि बताइएगा असेंबली लैंग्वेज को बाइनरी में कौन कन्वर्ट करता है। सिंपल कहना है आपको, असेंबली को बाइनरी में कौन कन्वर्ट करता है, तो जवाब क्या रहेगा, असेंबलर करता है। असेंबली को बाइनरी में कौन कन्वर्ट करता है, वो आपका असेंबलर करता है। दूसरा यहाँ पे ऑप्शन में आपके पास में था, या दूसरा जो आपके पास में था वो क्या था, वो था आपके पास में यहाँ पे कंपाइलर था, ठीक है ना, कंपाइलर जो है। और तीसरा यहाँ पे था आपके पास में इंटरप्रेटर था, ठीक है ना, इंटरप्रेटर था। कंपाइलर और इंटरप्रेटर दोनों का काम एक ही है। क्या काम करते हैं दोनों के दोनों जो है ना वो high level, high level language, high level language को बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं या मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है ना। दोनों का काम कॉमन ही है। क्या काम करेगा कंपाइलर हाई लेवल को बाइनरी में, इंटरप्रेटर भी हाई लेवल को बाइनरी में, दोनों सेम ही काम करेंगे। मतलब हाई लेवल आप ये लिखा करते हो, ये वाली हाई लेवल है, और जो बाइनरी है वो जीरो वन जीरो वन की भाषा है आपकी, ठीक है। लेकिन दोनों में थोड़ा तो फर्क होगा ही सर। हाँ, वो फर्क ही यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। और वो डिफरेंस ये है कि कंपाइलर कैसे कन्वर्ट करता है, ये आपका पेज बाय पेज कन्वर्ट करता है, पेज बाय पेज जो है ना कन्वर्ट करता है, मतलब एक बार में पूरा प्रोग्राम, इसको ऐसा भी लिखा करते हैं, एक बार में पूरा प्रोग्राम, ठीक है ना, एक बार में पूरा प्रोग्राम जो है ना उसको ये कन्वर्ट करता है, entire program in a time, एक बार में पूरा प्रोग्राम। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है कई बार कि एक बार में कंप्लीट प्रोग्राम ट्रांसलेट करने वाला सॉफ्टवेयर वो कंपाइलर होता है, एंटायर प्रोग्राम। या यूँ कहिएगा आप लोग सीधा पूछ लिया जाए आपसे कि पेज बाय पेज कौन कन्वर्ट करता है, तो पेज बाय पेज कन्वर्ट करने वाला भी आपका होता है कंपाइलर होता है। इस बात को भी आप याद रखना, ठीक है ना। अच्छा सर, जो इंटरप्रेटर होता है ना वो क्या करेगा, ये लाइन बाय लाइन डेटा काम करता है, लाइन बाय लाइन, ठीक है ना, लाइन बाय लाइन चलता है आपका ये। अच्छा, जो एक बार में पूरा पेज पढ़ देगा वो तो आपका फास्ट भी तो होगा, तो कंपाइलर आपका इसी करके जो है ना वो फास्ट कहलाता है, ध्यान रखिएगा।
ये तेज है आपका, ठीक है ना, फास्ट है। और जो आपका इंटरप्रेटर होता है ना, इंटरप्रेटर वो लाइन बाय लाइन चलेगा, इसलिए ये स्लो भी होता है। तो ये वाला क्या है आपका, इसको आप स्लो के नाम से भी जानते हैं, ये स्लो होता है आपका। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जो जितना तेजी से चलता है ना उतना वो लेस एक्यूरेट भी हो जाता है। गलतियां हो जाए तो क्या पता वो इग्नोर करता चले। जैसे मैं एक तो पढ़ा रहा हूँ आपको और एक मैं बहुत ही स्पीडली पढ़ाता रहा हूँ, ठीक है ना, फटाफट बता दिया, इसके बाद ये मैं आपसे पूछूं भी ना कि आपको समझ आया कि नहीं आया, या मैं दो तीन बार उसको बताऊँ ही ना, तो हो सकता है टॉपिक तो बहुत जल्दी पूरा हो जाए, लेकिन हो सकता है कि वो आपको इनएक्यूरेट तरीके से आए समझ में। ये स्लो चलेगा तो इसमें एक्यूरेसी ज़्यादा होती है आपकी। बाकी लगभग लैंग्वेजेस जो है ना वो कंपाइलर पे काम करती है, कुछ एक ही लैंग्वेजेस को छोड़ के, जैसे कि पाइथन आपकी इंटरप्रेटर पे काम करती है, ये सुपर इंपॉर्टेंट है पाइथन। और एक होती है लिस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जिसको एल I S P कहते हैं, ये भी आपकी जो है ना वो काम करती है इंटरप्रेटर पे। बाकी सी है, सी प्लस प्लस है, ज़्यादातर भाषाएं जो है ना इस कंपाइलर बेस्ड लैंग्वेज है, ज़्यादातर लैंग्वेजेस, ठीक है। तो पाइथन का एक सवाल पूछा जाता है बहुत बार, ये कौन सी लैंग्वेज है, इंटरप्रेटर है। स्लो है पर इसका मतलब ये नहीं कि खराब है, बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट भी तो है वो आपकी, इतना भी तो फर्क पड़ता है उसके ऊपर। तो ये होते हैं असेंबलर, ये होता है कंपाइलर, ये होता है इंटरप्रेटर। अब पेपर में क्वेश्चन कैसे आएगा सर यहाँ पे, ठीक है ना, ये बताइएगा। पेपर में क्वेश्चन ये आएगा कि बताइएगा कंपाइलर, इंटरप्रेटर, सॉफ्ट और के साथ में कौन सा बच गया, असेंबलर। हाँ, कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर, ये तीनों क्या होते हैं? तो आपको ये कहना है कि ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर में क्या है, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर में लैंग्वेज ट्रांसलेटर भी होते हैं, या कहिएगा ये सिस्टम डेवलपमेंट सॉफ्टवेयर है। आप भाषा पे काम कर रहे हो, कन्वर्टर का काम कर रहे हो, तो ये डेवलपमेंट में ही आते हैं ये। तो सिस्टम डेवलपमेंट, सिस्टम डेवलपमेंट में लैंग्वेज ट्रांसलेटर, लैंग्वेज ट्रांसलेटर में असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर, ये तीन चीजें हैं आपके। आपसे पूछे, पूछा जाएगा पेपर में, बहुत बार पूछा कि निमोनिक कोड को बाइनरी में कौन बदलता है, ये असेंबली लैंग्वेज को बाइनरी में कौन बदलता है। तो असेंबली लैंग्वेज को बाइनरी में बदलने वाला होता है असेंबलर होता है। असेंबली लैंग्वेज को बाइनरी में बदलने वाला असेंबलर होता है। या आप कहिएगा कि जो आपकी low level language, actually assembly language ना लो लेवल ही होती है, हाई लेवल नहीं होती, ध्यान रखना, ठीक है ना, ये लो लेवल ही होती है असेंबली आपकी। तो असेंबली लैंग्वेज या लो लेवल लैंग्वेज को बाइनरी में बदलता है वो भी आपका असेंबलर ही होगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में कंपाइलर की बात की जाए तो कंपाइलर क्या करता है, हाई लेवल लैंग्वेज को बाइनरी में कन्वर्ट करता है। इंटरप्रेटर भी हाई लेवल को बाइनरी में कन्वर्ट करता है। दोनों का काम सेम है, बस फर्क ये है कि कंपाइलर पेज बाय पेज या एंटायर प्रोग्राम, पूरा का पूरा प्रोग्राम, और इंटरप्रेटर क्या करेगा, लाइन बाय लाइन लेके जाएगा। जो पूरा पेज बाय पेज कन्वर्ट करेगा वो क्या होता है आपका, फास्ट होता है, लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करेगा वो स्लो है। लाइक पाइथन, LISP, ये सारी इसी का ही पार्ट है आपका।
मेरे हिसाब से आपको ये समझ में आया होगा। अगर आया है तो मुझे आप कमेंट करके या वीडियो को लाइक करके दोनों तरीकों से बोल के बताएं, ठीक है ना, कि हाँ सर समझ में आ गया, बोल के बता देना, ठीक है ना। आ, ये सिंबल सिंबल या स्माइली थोड़ा कम ही यूज़ करो, आप हड़प्पा सभ्यता में थोड़ा ना जी रहे हो, ये फिर अंगूठे दिखा दिए, ठीक है ना। अरे भाई हड़प्पा सभ्यता में सिंबॉलिक तरीके से चीज़ें यूज़ किया करते थे, वहाँ पे लिपि होती थी, भावनात्मक लिपि हुआ करती थी, ठीक है ना। तुम समझ में आया है तो तुम बोल के बताओ कि हाँ सर जी समझ में आ गया है, यस सर, ऐसे क्लासों में बोलते हैं ना आप लोग, वो काम बताइएगा आप लोग, ठीक है। हाँ समझ में आ गया, अब ठीक है, वरना तुम तो ठेंगा दिखा देते हो, लो, ठीक है ना। ये कुमार ने तो ले कई सारे ठेंगे दिखा दिए सभी सभी। हड़प्पा सिविलाइजेशन में ऐसा ही तो हुआ था, तुमने देखा होगा ना, ऐसे एक वो स्वास्तिक का सिंबल हमें मिला है जो ज़्यादातर पूजा स्थल पे हम लोग यूज़ किया करते हैं, ठीक है ना। सही बनाया ना मैंने, ठीक है। या तो इस टाइप का एक सिंबल हमें मिला है, या बहुत सारी चीज़ें जो है ना हमें आ, सिंबल ही मिले, आज तक उनके सारे सिंबल पढ़ ही नहीं पाए हैं। और उस हड़प्पा सभ्यता को मुझे लगता है कि हम दोबारा यूज़ कर पा रहे हैं, ठीक है ना। जैसे अब मतलब पूजा ने एक एक स्माइली भेजी मान लेते हैं, उसी का एग्जाम्पल लेता हूँ, एक ऐसा चेहरा भेजा और उसके ऊपर ये हाथ लगा रखा है, मुस्कुराते मुस्कुराते ही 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 ऐसे वाला, मतलब हल्की हल्की शर्मा शर्माना और हल्का हल्का मुस्कुराना हो गया, हाथ जोड़ना हो गया, प्रणाम हो गया, ठीक है ना। ऐसे मतलब बहुत सारी, हर किसी का मीनिंग है अपने आप में। कई ऐसे ही रोदड़ू बनते हैं, वो बंदा रो रहा है, कई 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 यहाँ पे आंखों में दिल डालते हैं तो फिर तुम समझ ही जाओ क्या होता है। और कई कई यहाँ पे ऑटो पे दिल डाल देते हैं तो तुम फिर और ही ज़्यादा समझ गए क्या होता है। तो ये लिपि है, ठीक है ना, इस लिपि का मतलब तुम समझ गए हो। एनीवे चलो सर अच्छी बात है, समझ गए हम लोग। इसका स्क्रीनशॉट लो जल्दी से आप लोग, फिर मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कि आगे कुछ और समझाऊंगा, ठीक है ना। इसमें एक यूटिलिटी वर्ड भी दिया है, वो समझाता हूँ आपको मैं, ठीक है ना। चलिए स्क्रीनशॉट ले लेना इसका, ठीक है। हम प्लांट का यूज़ करते हैं, पत्ते यूज़ करते हैं। हाँ बेटा ठीक है, तुम फूल पोतो पत्तों में रहो, बढ़िया काम है। चलिए सर जी <clears throat> लिपियों का तो क्या ही कहे, ऐसे करके दे मारो तीर इसके अंदर, फिर भी समझ में आता है तुम्हें बहुत कुछ। किसी ने हमसे पूछा था एक बार, सर दिल में तीर क्यों होता है? जवाब हमें नहीं पता था, उसी ने हमें जवाब दिया था। कहते सर क्या आपको ये भी नहीं पता? मैंने कहा हाँ यार ये तो मेरे को नहीं पता। अरे क्या कर दिया मैंने, एक सेकेंड। कहते सर क्योंकि प्यार में ना दर्द होता है, इस करके ये दिल में तीर होता है। मैं कह रहे भैया ऐसा ज्ञान, अखंड ज्ञान है ये तो।
यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बताता हूँ क्या होता है यूटिलिटी, ठीक है ना। ये हेल्प करता है इंक्रीजिंग, सत्यवान ने लिखा है help in increasing the efficiency. हाँ, आपके कंप्यूटर में आपको जो मदद करने वाला सॉफ्टवेयर होता है ना, मदद करने वाला, मदद करने वाला, तो जो कंप्यूटर में मदद करने वाला सॉफ्टवेयर है उसको यूटिलिटी ही कहते हो आप लोग, ठीक है ना। तो इसको सिंपल ही याद करना है आप लोगों को। अच्छा सर, इसका मतलब ये है क्या कि हेल्प कौन करता है आपका? अब ध्यान से सुनो, आपकी हेल्प करने वाले सॉफ्टवेयर कौन से हैं। एक तो आप एंटीवायरस को जो है ना, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, इसको आप यूटिलिटी के नाम से जान सकते हो, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को। सर क्या मतलब एंटीवायरस का? एंटीवायरस क्या हेल्प करता है हमारी? एंटीवायरस भाई आपकी हेल्प करता है कंप्यूटर के अंदर ना कोई ये वायरस आ जाता है ना, साइबर सिक्योरिटी आगे जाके पढ़ाऊंगा आपको मैं, फिलहाल के लिए समझो कि कोई भी प्रकार का वायरस आ जाए उसको निकाल के फेंकने का जो है ना वो आपको याद करना है डियर, ठीक है ना। सर टेलीग्राम पे लिखा हुआ भी पीडीएफ मिल जाएगा? हाँ, कल वाली क्लासेस का मिल जाएगा, अभी वाली क्लास तो यार मैंने तुम्हें स्क्रीनशॉट कहा था, शायद ये वाला तो चला गया, कुछ हद तक लिखा हुआ मिल भी जाएगा, कोई बात नहीं है, ठीक है ना। तभी तो कह रहा हूँ साथ के साथ आप लोग एक बार नोट्स बना लिया करो। आज ये क्वेश्चन वाला फाइल तो मिल जाएगा, वो बाय मिस्टेक यहाँ से आ, क्या कहते हैं हट गया सारा लिखा, अभी जो लिखा था वो तो गलती से हट गया। तो आज के वाले क्लास का स्क्रीनशॉट लेना। मेरा ये कहना रहता है आप लोगों को, मेरी क्लास में जब भी बैठो आप लोग, जब भी बैठो थोड़े दिन ही ऐसा करना, ज़्यादा दिन नहीं करना, ज़्यादा दिन के बाद तो याद ही हो जाएगा खुद ही। तो आप अगर बिल्कुल नए हो, फ्रेश स्टूडेंट हो, तो प्लीज़ आप ना कोशिश करें कॉपी पेन पास में लेके बैठें, क्योंकि खुद लिखोगे ना तो बहुत गजब का याद होगा, गजब के कंसेप्ट क्लियर होंगे और मज़ा बहुत आएगा क्लास को लेने में। पता ही नहीं लगेगा तुम्हारा एक घंटा कब बीत गया। तुम खुद रोज ये कहोगे अपने जुबान से कि गुरुजी एक घंटा क्लास तो कम लग रही है, थोड़ी पता ही नहीं लगा कि घंटा कब चला गया ये। तो मेरा ये सलाह है बलजीत जी तुम्हें या बाकी सभी बच्चों को भी सलाह है ये मेरी तरफ से, एज ए टीचर होने के नाते एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ अपना। पीडीएफ फाइल कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट लेके भी पीडीएफ बना सकते हो, वैसे भी आपको शेयर कर दिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आप खुद से बनाओ। वो एक कौन सी मूवी का डायलॉग है, तलवार वही अच्छी होती है जो खुद की बनी होती है। तानाजी मूवी का डायलॉग, शायद तानाजी का ये शायद है ना। नोट्स भी वही अच्छे होते हैं जो खुद ने बनाए होते हैं, है ना। चलिए सर जी, हम बात करते हैं कि एंटीवायरस जो है ना ये इसका पार्ट है। अच्छा, इसके अलावा टास्क बार जो है ना, टास्क बार वो भी इसी का पार्ट होता है, ध्यान रखिएगा आप लोग। टास्क, आपको पता है ना कंप्यूटर के अंदर नीचे जो है ना वो आपका टास्क बार रहती है डियर आपका, ठीक है ना, तो वो भी आपको याद करना है। अच्छा सर, इसके अलावा जो है ना आपको और क्या याद करना है एंटीवायरस टास्क बार के अलावा, सिस्टम ट्रे, ठीक है ना, सिस्टम ट्रे, सिस्टम ट्रे भी जो होता है, सिस्टम ट्रे पता क्या होता है, आपके कंप्यूटर के कॉर्नर में देखना आप लोग, सिस्टम ट्रे के अंदर आप लोगों को ना ऐसे दिखाई देगा, डेट एंड टाइम जो है ना वो इसी के अंदर दिखाई देती है, डेट एंड टाइम।
इसी का पार्ट है। इसके अलावा इसके अंदर आपका नेटवर्क जो है ना, नेटवर्क वो भी इसी का ही पार्ट है। इसके अलावा आपका जो है ना उसके अंदर साउंड का ऑप्शन होता है आपका। इसके अलावा उसके अंदर लैंग्वेज का ऑप्शन होता है। उसके अलावा उसके अंदर कोई भी आप पेन ड्राइव वगैरह लगाते हो, पेन ड्राइव अटैच किया है, कोई पेरिफेरल डिवाइस अटैच किया है तो उसका ऑप्शन देखने को मिलता है। ब्लूटूथ का ऑप्शन भी इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। लैपटॉप अगर है तो उसके अंदर आपका बैटरी बार भी जो होता है ना वो भी उसी के अंदर होता है। ये आपकी हेल्प ही तो करता है, और तो क्या है सारे के सारे, ठीक है ना। तो इसी के अंदर ही है, ये भी बात आप लोगों को यहाँ से याद करना है, ठीक है। चलिए सर जी, तो ये मददगार सॉफ्टवेयर हैं सारे आपके। कंप्यूटर के अंदर कोई एरर आ जाए आपका, बग वगैरह निकालने की बात करते हो आप लोग, बग या डीबग, ठीक है ना, डीबगिंग करने के लिए आप लोग यूज़ किया करते हो, तो वो भी आपका क्या है, यूटिलिटी है। कंप्यूटर के अंदर एक आपका कंट्रोल पैनल होता है, कंट्रोल पैनल होता है। कंट्रोल पैनल में क्या करते हो आप, सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हो, अनइंस्टॉल करते हो, वो सारा का सारा पार्ट जो है ना इसी के अंदर ही होता है आपका। इसके अलावा कल ही की क्लास में आपने एक बात पढ़ी होगी मुझसे, क्या फर्गमेंटेशन पढ़ा होगा, ठीक है ना। जिसने कल का क्लास लिया है तो ठीक है, नहीं लिया तो ले लेना। और एक आपने पढ़ा होगा शायद मुझसे डीफर्गमेंटेशन, ठीक है ना, आपने पढ़ा होगा डीफर्गमेंटेशन, T A T I N, ठीक है, हार्ड डिस्क वाला पढ़ाते समय पढ़ाया था। ये सारे पार्ट जो है ना आपके किसके अंदर आएंगे, यूटिलिटी के अंदर ही आएंगे। ट्रबल शूट करना, कोई प्रॉब्लम को ट्रबल शूटिंग वाला ऑप्शन आता है, वो भी सारा यूटिलिटी है। Bug debug trouble shoot type से कह दो, ये सारे यूटिलिटी ही होते हैं आपके। अब देखो इतना अच्छे से सवाल पढ़ा दिया, इस बात पे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है ना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना। और मेरा जो आपका टेलीग्राम हैंडल है उसको तो ज्वाइन करना ही करना है आप सबने। कोई भी कोर्स लेना हो तो मेरा कूपन कोड है सुनील बी, इसको ज़रूर यूज़ करना आप लोग, ठीक है। आया समझ में? मुझे बताओ, लिख के बताओ कि हाँ गुरुजी समझ में आ गया है, ठीक है। अगर समझ में आ गया है तो मैं थोड़ा और आगे जाता हूँ डियर, ठीक है ना। तो दो बार, दो बार लाइक नहीं करना, ठीक है ना, तीन बार लाइक कर दो, या तो दो बार लाइक करने वाला काम तुम गड़बड़ कर दोगे, एक बार लाइक करोगे दोबारा दबाओगे तो अनलाइक हो जाएगा। हम्म हम्म, हाँ जी, बैकअप यूटिलिटीज़ वगैरह भी बिल्कुल सही है सत्यमन, ठीक है। चलो sir, M S Office, Photoshop and any magic are example of. अब देखो उसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है आपका, ठीक है ना। अब वो क्या रहेगा आपका, क्रिस्टल क्लियर है सर, चलो ठीक है, अच्छी बात है। बताइएगा इस सवाल का क्या आंसर रहेगा आपका। कोट नहीं आ रहे टेलीग्राम पे, आज आ जाएगा सत्यवान, इस क्लास के बाद ही देखिएगा, ठीक है ना। छापते हैं बढ़िया बढ़िया सी लाइनें गुड मॉर्निंग के साथ में, ठीक है ना। एक दो दिन से नहीं आया, आज आएगा पक्का कोट।
हम्म, आज देखिएगा बढ़िया से कॉट डालते हैं। MS Office, Photoshop and Animagic are example of, बताइए। हाँ जी, फूल पत्तों के साथ में एप्लीकेशन आ चुका है हमारे पास में, ठीक है ना। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ही है ये, ठीक है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किसके लिए होते हैं? एक यूज़र के लिए होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अभी के लिए नाम लिखता हूँ क्योंकि इसको एक्सप्लेन करना इतना कम समय में पॉसिबल नहीं है, पर फिलहाल के लिए एक बार नाम सुनना। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में एक एमएस ऑफिस बड़ा ज़रूरी है। 1988 में, 1988 में जो है ना एक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सुइट आया था, आपका ध्यान रखिएगा, माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सुइट आया था आपका, ऑफिस सुइट, ठीक है ना। इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है group of application software, group of application software, group of application software जो है ना वो रहता है, ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। अच्छा सर, इसके अंदर क्या-क्या देखने को मिला तुम्हें? इसके अंदर देखने को मिला एमएस वर्ड देखने को मिला, दूसरा तुम्हें देखने को मिला एमएस पावर पॉइंट, है ना, इसके अंदर देखने को मिला तुम्हें माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, इसके अंदर देखने को मिला माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, और इसके अंदर देखने को मिला तुम्हें माइक्रोसॉफ्ट का आउटलुक। ये सारे सॉफ्टवेयर ही हुए आपके, ठीक है। तो इनको जरूर जरूर याद कर लेना है डियर, ठीक है। हाँ जी, ग्रुप ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। फूल और पत्ते छा गए पूरा। हाँ, क्लास में फूल पत्तों की पूरी हरियाली छाई हुई है। मुझे ऐसा लगता है कि क्लास में सुबह सुबह आते ही सावन आ गया हो जैसे। हम्म। चलिए सर जी, ये तो पता लग गया मुझे यहाँ पे। अच्छा, आप में से मुझे कौन बच्चा बताएगा डिवाइस ड्राइवर क्या होते हैं? चलो बताइएगा, कमेंट करिएगा। What is device driver? Device driver होते क्या हैं, एक्सप्लेन करो। किसे कहते हो डिवाइस ड्राइवर आप? डिवाइस ड्राइवर किसे कहते हो? क्या मतलब होता है डिवाइस ड्राइवर का? छापो आंसर। डिवाइस ड्राइवर, ड्राइवर मतलब सर डिवाइस को चलाने वाला ड्राइवर, हम्म, कुछ वैसा ही है। अगर आप नया प्रिंटर लेके आओगे कभी भी नया, मैं एग्जांपल प्रिंटर का दे रहा हूँ ताकि बहुत जल्दी कैच कर पाओगे इस बात को आप लोग, आपने यूज़ किया ना इसलिए एग्जांपल दे रहा हूँ, बाकी तो हर किसी में यूज़ हो जाएगा। प्रिंटर लेके आए नया आप लोग, ठीक है ना। अच्छा, नया प्रिंटर लेके आए तो सीधा प्रिंटर जो है ना आप लोग कभी चला नहीं सकते हैं, आपको उसको चलाने के लिए एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा।
वो सॉफ्टवेयर करेगा क्या? वो सॉफ्टवेयर जो है ना उस पर्टिकुलर डिवाइस को चलाएगा, मतलब उसको कंट्रोल करेगा, उसको ऑपरेट करेगा, उसी के लिए आपका होता है डिवाइस ड्राइवर। जैसे आपने वो आपका प्रिंटर के ड्राइवर इंस्टॉल कर दिए, आजकल तो वैसे उसके साथ, वैसे तो साथ में सीडी भी आती है छोटी सी, आपने कभी नोटिस किया होगा तो वो ड्राइवर की सीडी ही होती है। अदरवाइज क्या, कोई भी नया प्रिंटर लाओ, उस प्रिंटर की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ, उसके ड्राइवर डाउनलोड कर लो, आप ड्राइवर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर दो, फिर आपका प्रिंटर है वो काम करने लग जाएगा। कोई डिजिटाइजर टैब वगैरह होती है, जैसे मान लेते पेन टैब होती है, उसको चलाना है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास में एक वाईकॉम का टैब है, पेन टैब है, उस पेन टैब को मुझे यूज़ करना है, तो मैंने क्या किया, जैसे कोई भी कंप्यूटर में यूज़ करना हो तो उससे पहले उसके सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने पड़ते हैं, ड्राइवर। उसकी वेबसाइट पे जाओ, ऑफिशियल ड्राइवर होते हैं, उसको डाउनलोड करो, उसके बाद पेन टैब लगाओगे चल जाएगा। तो ये ड्राइवर होते हैं कोई पर्टिकुलर डिवाइस को, हार्डवेयर डिवाइस को ऑपरेट करना, उसको कंट्रोल करना, उसको मैनेज करना, उसके रिगार्डिंग सारे फंक्शनिंग आपको चलानी है, वो उसी के लिए ड्राइवर सॉफ्टवेयर होते हैं आपके ये, ठीक है ना। तो होता ही एक सॉफ्टवेयर ही है आपका, ये सिस्टम सपोर्ट सॉफ्टवेयर का पार्ट है, अभी मैंने लिखवाया था आप लोगों को, ठीक है ना। तो ये भी बात आप लोगों को यहाँ से याद कर लेना है डियर। आदिल यूसुफ जी, अगर आप क्लास में नहीं आए हैं तो कल की क्लास में जाइएगा, मेमोरी को डिटेल से पढ़ा रखा है आपने कहा सर लाइक मेमोरी को डिटेल में पढ़ाना, तो कल और परसों दो लेक्चर है, दो घंटे की क्लास है, मेमोरी के ऊपर पढ़िएगा बेटा, ठीक है, उसके ऊपर डिटेल पढ़ा रखा है। लिंक नहीं मिल रहा है आपको तो आप मेरे टेलीग्राम हैंडल पे भागिएगा, Sunil Sir testbook पे, वहाँ पे आपको क्लासेस का लिंक मिलेगा, ठीक है ना। तो चिंता ना करें, हम कोशिश कर रहे हैं आपको हर चीज़ पढ़ाने का, पर फ़र्क ये है कि हम एक साथ नहीं पढ़ा सकते, स्नई स्नई धीरे धीरे पढ़ाएंगे तो आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, ठीक है ना, सारी चीज़ें हो जाएगी। वक्त गुजर के भी कभी गुजर नहीं पाता, बस एक मैं हूं जो हर वक्त हर घड़ी रह कर गुजरता जा रहा हूं। अच्छा जी, हाँ पढ़ा दूंगा डियर, पढ़ा दिया जाएगा, चिंता ना करें, ठीक है ना, बिल्कुल ना चिंता करें आप लोग। चलिए सर जी आगे चलते रहिएगा आप लोग, ठीक है ना। और ये तो समझ में आया होगा आप लोगों को, अच्छे से समझ में आया होगा डिवाइस ड्राइवर क्या होता है, समझ में आ गया है आपके पास में, ठीक है ना। चलिए सर जी अच्छी बात है। नेक्स्ट आपका सवाल हमारे पास में क्या आता है, अगला सवाल क्या है, फोटोशॉप कौन सी कंपनी का है वैसे, ठीक है ना। तो फोटोशॉप के बारे में बात आ, रहेगा। फोटोशॉप एडिटिंग टूल है जो कि अडोब कंपनी का है। ऑपरेटिंग सिस्टम तो आपको पता ही लग गया है, ठीक है ना। चलिए सर जी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि the place where accessories are connected in computer is known as, ऐसी कौन सी जगह है जहां पे एसेसरीज जो है ना वो कनेक्ट करनी है, बताइए। सर लड़का रोमांटिक हो रहा है, नहीं रोमांटिक तो हो रहा है, कोई बात नहीं, इसको छुट्टी है एक सत्यवान को, एक कुमार को छुट्टी है।
इनको शेरो शायरी की, लिखने की, बोलने की सब छुट्टी है। देखो एक भाई साहब भी घिसी पिटी शायरी लेके आ रहा है, जिस जिनका मिलना किस्मत में नहीं होता, कमबख्त मोहब्बत भी उसी से होती है। बताओ आइए मोहब्बत वाले, ये सुबह उठे हैं, आंख इनकी खुली नहीं है, उठते ही ये सबसे पहले इनको मोहब्बत नजर आ रही है भाई साहब को। क्या होती है भाई साहब मोहब्बत, हमें भी बता दो एक बार, किसे कहते हैं मोहब्बत? हम्म, मतलब क्या होता है तुम्हारी इस मोहब्बत का? भाग के सर जी हम शादी कर ली, यहाँ भाग के रोड क्रॉस नहीं होता, उसमें डर लग जाता है कि यार कहीं कोई ठोक ना जाए। बड़ा डर लगता है मुझे रोड क्रॉस करते, सच्ची बता रहा हूँ, मतलब मजाक नहीं कर रहा, मुझे रोड क्रॉस करते समय सच में डर लगता है। पता नहीं तुम में से कोई है क्या ऐसा जिसको रोड क्रॉस करते डर लगता है? यहाँ इनको मोहब्बत हो रही है सुबह सुबह। Place where accessories are connected, accessories जो कनेक्ट होती है वो जगह है आपकी पोर्ट, ठीक है ना। कोई भी एसेसरी कनेक्ट होती है ना आपकी, वो पोर्ट से होती है, ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। ग्रीन सिग्नल भारत में काम कहाँ करते हैं ढंग से, ठीक है ना। पोर्ट क्या है आपका यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है कि a port in a computer terminology is a communication end point using an external device can be connected to the computer. इस पोर्ट के थ्रू आप एक्सटर्नल डिवाइस को कनेक्ट करते हो, कॉमन सेंस हो गया आपका यहाँ पे, ठीक है ना। एक बात हो गई है। दूसरी बात है कि the motherboard contain slots called port into which cable external device plug. Motherboard में वो जगह जहां पे आप एक्सटर्नल केबल लगाते हो उसको पोर्ट कह दोगे। The identification of port of a particular transport protocol and address is done through a 16 bit unsigned number called port number. Port के फिर नंबर होते हैं जो कि हम आगे की क्लासेस में पढ़ाएंगे आपको। Some important type of port, कुछ अलग अलग टाइप के पोर्ट होते हैं, लाइक जैसे सीरियल पोर्ट होता है, पैरेलल पोर्ट होता है, पी एस टू पोर्ट है, ये पहले कीबोर्ड माउस के लिए लगता था। यूएसबी पोर्ट होता है जिसको यूनिवर्सल सीरियल बस कहते हैं। वीजीए पोर्ट होता है, visual graphic array, video graphics array में आता है ना आपका, जो पहले पिन होती थी, पंद्रह पिन होती थी इसमें। मोडेम के लिए पोर्ट होता है, पावर कनेक्टर होता है, फायर वायर पोर्ट होता है, ईथरनेट पोर्ट, गेम पोर्ट जिससे जॉयस्टिक जुड़ता है, digital video interface DVI port, ये कई सारे टाइप के पोर्ट होते हैं आपके, ठीक है। तो पोर्ट नंबर तो नेटवर्क का पार्ट है, उसको तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। ये पोर्ट है आपके, एक्चुअली 16 बिट का अनसाइंड नंबर होता है, उसको पोर्ट नंबर कहते हैं, इनको चलाने के लिए आपका, ठीक है। तो चलिए सर, ये तो बात हमारे पास में हो गई है, और ये जो आपका क्वेश्चन है ना, इसका अगला वो आपसे मैं पूछ के जा रहा हूँ, ठीक है ना। ये आपके लिए होमवर्क दे के जा रहा हूँ, आप मुझे बताइएगा। कल मिलता हूँ सही सुबह सात बजे आपको, ठीक है ना। सही सुबह सात बजे कल की क्लास में मिलूंगा और कुछ अच्छे ऐसे ही एक्सप्लेनेशन जो है ना वो आपको पढ़ाऊंगा मैं डियर, ठीक है ना।
वो डिटेल करवाऊंगा इनका और आगे जाके आपको मैं, आप इसका एक्सप्लेन कर लीजिएगा आसानी से। और इसके अलावा जो है ना डियर, आप लोग जो है ना मेरा टेलीग्राम हैंडल जरूर ज्वाइन करना। इस एमसीक्यू क्वेश्चनों का एक्सप्लेनेशन के साथ ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा Sunil Sir testbook के नाम से, ठीक है ना। Sunil Sir testbook के नाम से आप लोगों को टेलीग्राम हैंडल मिलेगा। कोई भी कोर्स अगर आपको चाहिए तो आप प्लीज़ जो है ना वो मेरा कूपन कोड जो है ना वो ज़रूर यूज़ कीजिएगा। मेरा कूपन कोड आपको पता होना चाहिए S U N I L Sunil B है। और सेल चल रही है आपकी, एंड ऑफ सीजन सेल चल रही है, इस सेल का फायदा उठाइएगा यार, 90% तक का ऑफ मिल रहा है तुम्हें। लिंक कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों ही जगह दे रखा है। कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, पहली तो बात ये 500 से कम रुपए के सारे बैच मिल रहे हैं आपको। एसएससी सीजीएल या ऑल एसएससी एग्जाम 454 में, एमटीएस 269 में ही है, सीएचएसएल 269 में। दिल्ली पुलिस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो भैया 350 रुपये दीजिएगा, आसानी से आप लोग मस्त होके 6 महीने तक सब्सक्रिप्शन एंजॉय कीजिएगा मस्त तरीके से। फुल डिटेल्ड लेक्चर जो आप कह रहे हो सर ये इस टॉपिक का डिटेल, उस टॉपिक का डिटेल, हर टॉपिक का डिटेल विद मॉक टेस्ट वगैरह सब कुछ मिल रहा है। तो इस अपॉर्चुनिटी को तो जरूर ग्रैब करिएगा आप लोग। आईबी सिक्योरिटी असिस्टेंट का है 269 में है, 90% ऑफ चल रहा है, सुनील बी कोड लगा लेना आप लोग। सेशन कैसा था ये बताइए जरूर, फीडबैक जरूर देना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। शुक्रिया सर, राधे राधे। मिलता हूं आपको कल सुबह की सही 7 बजे की क्लास में, ठीक है।